Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए एक नई अपडेट को लेके। तो थोड़ी देर पहले हमने एक इन्फॉर्मेशन दी थी आपको, आज जो केस लगा था जे पाँच सौ छप्पन वर्सेज जो आठ सौ सत्रह केस चला है हाई कोर्ट में, तो उसकी जो हियरिंग थी इकतीस तारीख को आज के दिन, तो उसमें आपके जो ऑर्डर थे उस टाइम वो पास नहीं हुए थे, तो इसलिए हम पूरी जानकारी आपको नहीं दे पाए थे। तो ये देख सकते हैं आप जो ऑर्डर हुए हैं आज, उसमें आप देख सकते हैं इन्होंने जो कहा है, इसमें जो एक जो इसका मेन केस था वो आपका 26 तारीख को जिसकी हियरिंग हुई थी उसमें उसी दिन ऑर्डर हो गए थे और उस केस को डिस्पोज कर दिया गया था। तो उसमें जो ऑर्डर हुए थे उसमें पैरा नंबर 33 पे स्टे लगा था और साथ ही साथ उसमें पैरा नंबर जो 34 था उसमें जो 817 का प्रोसेस है उस पर भी स्टे लगा दिया गया था। लेकिन अब ये चाहते हैं कि जो आपका पैरा नंबर 33 है उस पर स्टे है, लेकिन 34 पे स्टे हट जाए, जो आपके 817 की प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाए। और जो पैरा नंबर 33 पे है वो सीटों को क्लैरिफिकेशन को लेके हैं। तो ये क्लैरिफिकेशन अब इसमें वैसे तो लिखा बहुत कुछ है, लेकिन मैं आपको अगर बताऊँ सिंपल वर्ड्स में तो जो कल हियरिंग होने वाली है एक तारीख को, तो उसमें आपकी जो सीटों से रिगार्डिंग क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। अगर उसके ऑर्डर हो जाते हैं तो उसमें अब गवर्नमेंट की ओर से भी, क्योंकि इसमें ये लिखा है कि जो गवर्नमेंट की ओर से क्लैरिफिकेशन मिल चुकी है उनको अब किस तरह से ये क्लैरिफिकेशन मिली है ये अब कल ही पता लगेगा। और इसमें साथ ही साथ जो 817 की रुकी हुई प्रोसेस है उसे भी कंटिन्यू कर दिया जाएगा अगर ये कल ऑर्डर होते हैं। तो ये कल बहुत बड़ी ये खबर होने वाली है, बहुत बड़ी ये हियरिंग है जिसमें बहुत बड़े बड़े फैसले होने वाले हैं। 817 के भी यहाँ पे भी ये कुछ शायद अच्छी ही खबर हो सकती है, क्योंकि इनके लिए जो प्रोसेस है वो दोबारा शुरू हो जाएगी और साथ ही साथ इसमें पाँच सौ छप्पन वालों के लिए भी क्लैरिफिकेशन मिल जाएगी सीटों की। तो इसमें सीटों की क्लैरिफिकेशन होने के साथ साथ ये दोनों ही केस सॉल्व हो जाएंगे, पाँच सौ छप्पन और आठ सौ सत्रह के। अब इसमें ये बात है कि सीटें कम होती है या इसमें नई सीटें मर्ज की जाती हैं, तो इन सभी बातों पे ये कल ही डिसीज़न हो पाएगा। तो जैसे ही कल भी कोई कोर्ट ऑर्डर जारी करता है तो वो हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो ये आज की अपडेट थी, तो ये खुशखबरी ही है क्योंकि एक पॉजिटिव न्यूज़ है सभी के लिए, तो वो चाहे पाँच सौ छप्पन का कैंडिडेट है या आठ सौ सत्रह का, क्योंकि कल एक बड़ा दिन होने वाला है सभी के लिए। तो जैसे ही कोई अपडेट आती है तो हम आपके साथ ज़रूर साझा करेंगे। तो इसलिए हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं कल नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय।